Dholakpur के सुरम्य शहर में, जहां हर कोने पर जीवंत रंग सजे हुए थे और सड़कों पर हंसी गूंज रही थी, Chhota Bheem और उसके दोस्त अपनी शीतकालीन छुट्टियों की योजना बनाने में व्यस्त थे। दिसंबर की ठंडी हवाएं आ गई थीं और Kashmir की शीतकालीन यात्रा के विचार ने हवा को उत्साह से भर दिया था। Chhota Bheem ने अपने दोस्तों राजू, जग्गू और छुटकी के साथ Kashmir की बर्फीली सुंदरता का अनुभव करने के लिए एक साहसिक यात्रा पर निकलने का फैसला किया। समूह ने यात्रा के लिए अपने बैग गर्म कपड़ों, स्नो गियर और निश्चित रूप से ढेर सारे लड्डुओं से पैक किए। जैसे ही वे Kashmir की मनमोहक घाटियों में पहुंचे, परिदृश्य एक शीतकालीन वंडरलैंड में बदल गया। बर्फ से ढके पहाड़, जमी हुई झीलें और आकर्षक लकड़ी के घर हर मोड़ पर उनका स्वागत करते थे। हवा सुहावनी थी और आसपास का वातावरण बर्फ की शांत सफेद चादर में नहाया हुआ था। Kashmir में उनका पहला दिन रोमांचकारी बर्फीली गतिविधियों से भरा था। अपनी ताकत और चपलता के लिए मशहूर Chhota Bheem ने स्नोबोर्डिंग और स्कीइंग में अपनी ताकत दिखाई। राजू, जग्गू और छुटकी मस्ती में शामिल हो गए, स्नोमैन बनाए और दोस्ताना स्नोबॉल लड़ाई में शामिल हो गए। समूह ने स्थानीय संस्कृति का भी पता लगाया, पारंपरिक कश्मीरी बाजारों का दौरा किया और पारंपरिक कश्मीरी चाय, जिसे कहवा के नाम से जाना जाता है, की गर्माहट का स्वाद लिया। Chhota Bheem, जो हमेशा नए दोस्त बनाने के लिए उत्सुक रहता था, स्थानीय बच्चों से जुड़ा और जल्द ही पूरा शहर हंसी और खुशी से भर गया। एक दिन जब वे बर्फीले परिदृश्य में गहराई से उतरे तो उन्हें एक जमी हुई झील मिली। दृश्य मनमोहक था और Chhota Bheem को एक विचार आया। अपनी अविश्वसनीय ताकत के साथ उसने झील पर एक शानदार बर्फ की मूर्ति बनाना शुरू कर दिया। उनकी रचना में Dholakpur और Kashmir के बीच एकता और मित्रता को दर्शाया गया है, जो दोनों भूमियों को जोड़ने वाले एक पुल का प्रतीक है। जैसे ही समूह उत्कृष्ट कृति को देखकर आश्चर्यचकित हुआ, स्थानीय कहानीकार ने उनसे संपर्क किया, जिन्होंने कश्मीरी लोक कथाओं से बहादुरी और दोस्ती की कहानियां सुनाई। कहानियां Chhota Bheem और उसके दोस्तों के साथ गूंजती हैं, जो उनकी दो दुनियाओं के बीच के बंधन को मजबूत करती हैं। Kashmir की शीतकालीन यात्रा Chhota Bheem और उसके दोस्तों के साहसिक कारनामों में एक अविस्मरणीय अध्याय बन गई। हर्षित हंसी, बर्फ की गतिविधियों का रोमांच और सांस्कृतिक आदान-प्रदान ने इसे ठंडे तापमान के बावजूद गर्मजोशी से भरी यात्रा बना दिया। जब उन्होंने Kashmir की खूबसूरत घाटियों को अलविदा कहा, तो Chhota Bheem और उसके दोस्त न केवल बर्फीले परिदृश्यों की यादें, बल्कि सीमाओं से परे दोस्ती की स्थायी भावना भी ले गए और इसलिए Kashmir की शीतकालीन यात्रा Dholakpur में एक पसंदीदा कहानी बन गई, जो उस आनंद का प्रमाण है जो नई भूमि की खोज करने और जीवन भर चलने वाले संबंध बनाने से आता है।